हलो एब्रीवन आपका बहुत स्वागत है पूइन किचिन में होली खेल कर आप लोग बहुत ठक गए होगे चलो थोड़ा रिफ्रेश हो जाएं पिस्ता ठंडाई के साथ पिस्ता ठंडाई बनाना बहुत आसान है बहुत स्वाध होती है ये पीने में बिक्षुल चेल्ड मिलके हम बनाएंगे पिस्ता ठंडाई जिसके लिए मैंने लिया है एक कप के करीब पिस्ता उसे हम ब्लांच कर लेंगे हाथों से मसल कर उसे आसानी से छिलका उतर जाएगा उसे साफ कर लेते हैं आधा कप के करीब खस खस के दाने थोड़ा सा ड्राइ रोस्ट करेंगे और फिर उन्हें अपने ग्राइंडर में डालके ग्राइंड कर लेंगे, स्वात के अनुसार चीनी और थोड़ी सी काले मिर्च के साथ, बस फिर क्या करना है, उसे थंडे दूद में डालेंगे और ब्ल अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को शेर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे अच्छी अच्छी आसान आसान वीडियो में आपके लिए लेकर आती रहों और थोड़ा सा साइट में जाकर बेल आइकन भी दबा दीजी ताक बबबाई